तो हेलो गाइस स्वागत है आपका एक नए ब्लॉक में मेरा नाम है अंकिस सिंग और आज का मौसम कुछ इस प्रकार से है आप पीछे देख सकते हैं दूपनी निकल दी है और बादर लगे हुए हैं क्या पता वारिस हो जाए थोड़ी देर में और जैसे कि पिछले ब्लॉक में मैंने थोड़ी छोटी मुटी चीज़े एक्सप्रोरर की थी तो इस ब्लॉक में से मैं अपना पूरा विलेज है जो जो आप पीछे देख सकते हैं इस साइड के लिए जो विलेज है मेरा तो मैं इसको एक्सप्रोर करूंगा आज तो आपको लेज चलता हूं वहीं थोड़ा मुझे रैडी होना है तो आप तब दख कुछ नजारों का आनन्द दीजी और फथिएज प्रॉब और आप तो आप तो आपको शड़ाए तो आप पलाप तो आपको दो आपको बारों को आपको रहीं येजी तो त्यार है और हम चलने के लिए तो आईए चलिए मेरे साथ और यहां पर है अपनी स्कूटी तो थोड़ी गंदी भी हो चुकी है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हाँ हुआ है तो यहां नीचे पर अपना गहाँ है छोटा सा गहां हैं ज्यादा बड़ा नीन है वर यह सामने मयाली बजार को भी कभी एक्स्प्लोर्र Hag यहां से यह Highway जा रहा है आप देख सकते हैं और यही है कुछ स्थाप का मुवसम और काया है वित्राखन में देखिए आप कर दूराइब कर दूराइब कि कर दूराइब कर दूराइब कि फीर ट कि कि है कि अ एक है है एक होड़ी कार दो सब्सक्राइब कि कर प्रहिए तरो होरा कर दो दो सकते हैं इक सुन्दाइड़ इसका नाम है लांगा है यह इसलिए सुंदर है क्विव regen पहाड़ी है और इनके center में आता है तो इसलिये एक सुंदर्स गाउं है जो उतरा किनके सुंदर समलिट किया गया है गाउं बहुत बड़ा है आईवे अप गाउं की तरफ ले चलते हैं मेन center में आपको मिल जाती है दुखान जो रस्ते पे है और इस यहांसे नीचे के लिए रस्ता जाता है जो गाऊं में जाता है तो आये चलते हैं गाऊं की तरफ गाऊं काफी बड़ा है तो दिखाने में काफी time लगेगा इसके मैं छोटे मोटे सौर्ट दिखाऊंगा आपको आप इस अंताजा पर गाउं को देख सकते हैं और यहां से नीचे सिडियाल बनी हुई है और यहां साइड में एक मंदीर है जो गन्याल देपता का है जो गाउं की सोबा और ज्यादा करता है और यहां से गाउं का व्यूँ कुछ इस परकार दिखता है आएए आपको नीचे ले चलते हैं फिर से एक सुन्दर सा व्यूँ गाउं का सामने पे गाउं और हरी भरी खेट जो गाउं को और भी सुन्दर बना देती हैं मन त्रिप्त कर देती हैं जैसा है यह गाउं और यहां से गाउं सुरू होता है जो की बड़ा गाउं है आगे चलते हुए रस्ते में काफी चीज़े दिखींगी जैसे घर बने हुए हैं यहां से यह गैलरी टाइप की बनी हुए हैं जो गाउं के बीचों बीच जाती है आज पास के लोग बहुत अच्छे हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं और यह सेंटर है गाउं का यहां पे सब लोग अभी काम पे गए हैं उन्दब गाउं से बाहर गए हैं इसलिए कोई दिखाई नहीं दे रहा ओपर कुछ लोग बैठे हुए हैं आईए उनसे कुछ बाते करते हैं और यहां से कुछ इस परकार से दिखता है गाउं का यूँ जो काफी सुन्दर है काफी अच्छा दिखता है तो आगे की साइट काफी बड़ा गाउं है जो मैं अभी एक्स्प्लोर नहीं कर पाऊंगा वीडियो में तो अभी फिर इसको एक्स्प्लोर कर लेंगे तब तक के लिए आप इन नजारों का आनन दीजिए तो जिसने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और आपको किसी भी वज़ा से हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के साथ बने रहे आगे भी आपका सपोर्ट चाहिए आईए यहाँ पर एक अम्मा जी खाना खा रही है आईए उनसे कुछ बातें करते हैं फिर चलते हैं तो अभी घर जाने का टाइम हो चुका है एचली में मुझे कुछ काम याद आ गया है तो चलिए अभी घर चलते हैं और इस वीडियो के माध्यम से मैं काफी चीज़ें आपको नहीं बता पाया तो आई हो फिर कभी तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार